जय हिंद। देखिए, भारत के गेहूं निर्यात पे बैन लगाने और रूस के अमेरिका को दिए गए प्रस्ताव जिसे अमेरिका ने ठुकरा दिया, इस पर पूरी दुनिया में काफ़ी ज़्यादा इसका असर पड़ने वाला है। देखिए, एक्चुअली क्या है कि रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने, इन्होंने एक अमेरिका से एक प्रस्ताव रखा कि देखिए, रूस भी बहुत बड़ा गेहूं का उत्पादक है, यूक्रेन भी बहुत बड़ा गेहूं का उत्पादक है, तो दोनों युद्ध में लगे हुए हैं। रूस पर तो बैन लगा हुआ है कि एक्सपोर्ट कर ही नहीं सकता है और यूक्रेन के पास बहुत ज़्यादा मात्रा में अभी क्या है, गेहूँ है, लेकिन इसके निचले बंदरगाह पे पूरी तरह रूस का कब्जा है। तो रूस ने यही कहा था कि हमारे ऊपर से कुछ बैन हटा दो ताकि हमारी भी अर्थव्यवस्था चल सके और यूक्रेन बाकी पूरी दुनिया को गेहूं का निर्यात कर सके। तो इसके लिए अमेरिका को यह प्रस्ताव मान लेना चाहिए, एकदम नॉर्मल सा था, अमेरिका ने इसे ठुकरा दिया। अब गेहूं का निर्यात न रूस कर पा रहा है, न भारत कर, न ही यूक्रेन कर पा रहा है, जिससे काफ़ी ज़्यादा समस्या आ रही है। इन दोनों देशों के पास इतना ज़्यादा मात्रा में गेहूँ आता कैसे, तो समझिए, इन दोनों ये जो दो देश हैं, इनके गेहूँ को जब से बैन लग गया लड़ाई की वजह से, तो गेहूं का रेट तैंतीस परसेंट बढ़ गया इंटरनेशनल मार्केट में। ये जो यूक्रेन है और रूस है, इनके बॉर्डर पे एक घास का मैदान है जिसे हम लोग स्टेपी घास का मैदान कहते हैं। स्टेपी घास के मैदान की विशेषता है कि इसमें दो टाइप का क्वेश्चन पूछता है स्टेपी घास का मैदान। ये यूरोप और एशिया के दोनों के बॉर्डर पे आ जाता है यूरेशिया, इसमें पेड़ नहीं पाए जाते हैं, इसलिए कई बार क्वेश्चन पूछता है वृक्ष रहित घास किसको कहते हैं, स्टेपी को कहा जाता है। ये उष्ण कटिबंधीय नहीं होकर शीतोष्ण कटिबंधीय है। तो यहाँ पर ये इसके यहाँ पर गेहूं के उत्पादन के लिए काफ़ी अच्छा क्लाइमेट मिल जाता है, इसलिए इसे दुनिया का ब्रेड बास्केट कहा जाता है, रोटी का कटोरा हो जाता है इसे यूक्रेन को कहा जाता है स्टेपी घास का मैदान। लेकिन याद रखिएगा, स्टेपी घास का मैदान ये तो एशिया वाला एरिया आ जाता है, ये यूरोप वाला, तो इसलिए इसे यूरेशिया भी कहा जाता है। कहेगा स्टेपी घास का मैदान तभी यूक्रेन होगा, लेकिन कह देगा स्टेपी मरुस्थल तो कजाकिस्तान हो जाता है, इसलिए इसका थोड़ा ध्यान से रखिएगा, गड़बड़ मत कर दे यहाँ पे। तो यह इस वजह से गेहूं का उत्पादन पूरी तरह से उत्पादन कर रहे हैं, मतलब व्यापार जो है इंटरनेशनल मार्केट में पूरी तरह से ठप पड़ गया है। और उसके बाद क्या है कि फर्टिलाइजर, गेहूं के उत्पादन में कहीं पे भी फर्टिलाइजर की ज़्यादा जरूरत पड़ती है, तो उन फर्टिलाइजरों के उत्पादन में सबसे आगे था रूस, और इस युद्ध के माहौल में रूस के फर्टिलाइजर उद्योग भी बंद हो गए हैं। इसलिए दुनिया को जब खाद ही नहीं मिलेगा तो उस कंडीशन में गेहूं का उत्पादन क्या होगा, इसलिए दिनों दिन गेहूं का रेट बढ़ते जा रहा है। और फर्टिलाइजर बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है किसी भी फसल को बड़े मात्रा में उत्पादन करने के लिए। अब इसी को देखते हुए भारत ने रूस से तो फर्टिलाइजर भारत खरीद लिया, क्योंकि बाटा सिस्टम यानी विनिमय सिस्टम के तहत रूस को हम सामान के बदले में पैसा नहीं बल्कि कुछ सामान रूस हमें दे रहा है और हम लोग कुछ सामान रूस को दे दे रहे हैं। तो बाटा सिस्टम के तहत हम लोग तो व्यापार कर सकते हैं, लेकिन हमारे वैज्ञानिकों ने एक बहुत बेहतरीन काम किया है कि उन्होंने पहले जो नीम कोटेड यूरिया था, यूरिया जो होता है सफ़ेद रंग का होता है यूरिया, ये इसे छिड़का जाता है, तो इसका कई ज़्यादा ब्लैकमेल हो जाता था यूरिया का। तो इसमें क्या किया गया, नीम का वो मिला लिया गया कड़वापन, जिस वजह से इसका ब्लैकमेल नहीं हो पाता था, खेत में ही यूज हो पाता था, लेकिन वो बहुत ज़्यादा मात्रा में छिड़कना पड़ता था और ये काफ़ी महंगा हो जाता था। ये लगभग राउंड द फिगर ये चार सौ के आसपास में यूरिया का प्राइस है, लेकिन इंटरनेशनल मार्केट में ये सरकार को पड़ता है बहुत ज़्यादा महंगा यूरिया, लगभग तीन हज़ार से चार हज़ार के बीच में सरकार खरीद के सब्सिडी दे के किसानों को देती है यूरिया का भारत में। तो इसका इफ्को नामक संस्था जो है भारत में खाद्य उत्पादन यही इसी के कंट्रोल में रहता है। इसने एक नए टाइप का यूरिया बनाया है दुनिया में पहली बार, nano urea. Nano urea particle जबरदस्त इसलिए है क्योंकि यह महज आधा लीटर आधा लीटर से एक एकड़ जमीन में इसके यूरिया का छिड़काव किया जा सकता है और आधा लीटर ढाई सौ रुपया खर्च आएगा, ढाई सौ में एक एकड़ किया जा सकता है, यानी जहां पचास बोरा लगता था वहां आधा लीटर लगेगा। अब इससे क्या है कि अब जब आधा लीटर ही खरीदना है तो महंगाई ज़्यादा मायने नहीं रखती है, जब क्वांटिटी ज़्यादा खरीदना है तब ना आदमी महंगा खरीदता है। तो हम लोग इसको मतलब आधा लीटर से एक पूरे एकड़ तक हम लोग यूरिया का छिड़काव कर सकते हैं। और इसे छिड़कना पड़ता है क्योंकि ये लिक्विड फॉर्म में रहेगा। यहाँ पर किसी भी फसल के लिए क्वेश्चन हमेशा याद रखिएगा कि जब खेती करते हैं और उसमें खेती में जब फसल लग जाती है खेती के लिए, तो उसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम ये तीन चीज़ों की जरूरत होती है, जिसमें सबसे ज़्यादा नाइट्रोजन चार गुना होना चाहिए और दो गुना फास्फोरस और एक एक हिस्सा उसका पोटेशियम होना चाहिए। एन पी के, नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम, ये रेशियो होता है। लेकिन जब बीज बोया जाता है खेती के लिए तो वो अलग हो गया, लेकिन जब बीज बोएंगे तो उसमें भी नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम चाहिए होता है, तो वहां नाइट्रोजन कम चाहिए होता है और नाइट्रोजन से दो गुना फास्फोरस चाहिए होता है और फिर एक हिस्सा होना चाहिए पोटेशियम आपका। तो याद रखिएगा ये क्वेश्चन पूछेगा बीजारोपण के समय सबसे ज्यादा किसकी जरूरत होती है, तो फास्फोरस। फास्फोरस की पूर्ति जो होती है डीएपी से होती है, डाई अमोनियम फास्फेट, डीएपी से फास्फोरस की पूर्ति होती है। और यहाँ नाइट्रोजन की पूर्ति यूरिया से होती है, 46% यूरिया में नाइट्रोजन होता है। तो खेती के लिए सबसे ज्यादा जरूरी है नाइट्रोजन, ये यूरिया, यूरिया में नाइट्रोजन मिल जाता है। और बीज बोते समय सबसे ज्यादा फास्फोरस की जरूरत है, ये तो बहुत महंगा है, लगभग 1500 के आसपास डीएपी का बोरा है। तो भारत के वैज्ञानिकों ने बहुत सराहनीय काम किया है जिससे कि अभी इस समस्या से हम लोग निजात पा सकेंगे। और इस सब को देखते हुए गेहूं का जो प्राइस बढ़ रहा है, तो भारत सरकार ने प्राइवेट कंपनियों पर बैन लगा दिया है कि अब वो गेहूं का निर्यात विदेशों में नहीं कर सकती। अब किसी भी देश को भारत से गेहूं खरीदना है तो दुकानदार या फिर बिजनेसमैन से नहीं खरीद सकते हैं, गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट डील करनी पड़ेगी तभी गेहूं मिलेगा। ये एक लंबा प्रोसेस हो जाता है, हम फ्रेंडली कंट्री को ही दे सकते हैं, लेकिन अगर व्यापारियों से खरीदना रहता है तो उसमें कोई खास दिक्कत नहीं आता है। अब गेहूं के निर्यात रुक जाने से पूरी दुनिया में इसके प्राइस बढ़ते जा रहे हैं, खास करके अफ्रीका अन्य देशों में। कई देश में जहां पर गेहूं का उत्पादन नहीं होता, जैसे इंडोनेशिया को निर्यात नहीं हो पाएगा, मलेशिया को नहीं हो पाएगा, जिस वजह से वहां पे काफ़ी सारे समस्याएं आ जाएंगी वहां पर। इससे लिए आईएमएफ जो है भारत सरकार से भीख मांग रहा है। लिटरली वो क्या कह रहा है कि हम बेग मतलब हम भारत से भीख मांग रहे हैं कि आप गेहूं के निर्यात को जल्दी से जल्दी ओपन कीजिए ताकि अन्य जगहों पर गेहूं की किल्लत ना हो जाए, क्योंकि जैसे जैसे गेहूं का किल्लत आएगा, इकोनॉमी दूर, अर्थव्यवस्था चौपट होगी, तो लोग आईएमएफ के पास दौड़ेंगे। ये आईएमएफ पे भरोसा मत कीजिएगा, ये चोट्टा पूरी दुनिया को ये चौपट, मतलब ये हमेशा अपना फायदा सोचता है और अमेरिका के हिसाब से चलता है। आईएमएफ की कहानी हम आपको बताते हैं। उन्नीस सौ इक्यानवे में भारत की स्थिति इतनी खराब थी कि महज पंद्रह दिन का हमारे पास पैसा बचा हुआ था। जो हाल श्रीलंका का आज है ना, उससे भी बुरा हाल हो गया था हम लोग का उन्नीस सौ इक्यानवे में, 1991 में, उन्नीस में। उस समय प्रधान प्रधानमंत्री पीवी नरसिम्हा राव थे और वित्त मंत्री मनमोहन सिंह थे। पीवी नरसिम्हा राव का दिमागी हिल गया, क्या करना चाहिए, उन्होंने सारी जिम्मेदारी वित्त मंत्री मनमोहन सिंह के ऊपर दिया था। और हम लोगों को अपने रिजर्व Bank का सोना गिरवी रखना पड़ा था, तब जाके हम लोग को पैसा मिला था। और आईएमएफ ने हमें शर्त रखा था कि आप अपने यहाँ लिबरलाइजेशन कीजिएगा, यानी विदेशी कंपनियों के साथ भेदभाव नहीं कीजिएगा, उनको भी बराबर का मान्यता दीजिएगा। प्राइवेटाइजेशन कीजिएगा, प्राइवेट कंपनियों को भी आने दीजिएगा। ग्लोबलाइजेशन मतलब होगा कि विदेशी कंपनियों को आने से नहीं रोकिएगा। एलपीजी, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन किए, ये शर्त माना, तब हम लोगों को कर्जा मिला। और उसके बाद से हम लोगों ने धीरे धीरे उसे अर्थव्यवस्था को पटरी पर लाना चालू किए थे। तो उसी समय मनमोहन सिंह का, आज भी देखिएगा कई सारे पॉलिटिशियंस को, वो किसी पार्टी को भले बोल सकते हैं लेकिन पर्सनल मनमोहन सिंह को नहीं बोलते लोग, क्योंकि उस समय पंद्रह दिन का ही महज पैसा बचा था। क्वेश्चन पूछेगा उदारीकरण यानी लिबरलाइजेशन किसके समय हुआ, तो लड़का गलती से मार देता है मनमोहन सिंह। मनमोहन सिंह उस समय वित्त मंत्री थे, जबकि पीवी नरसिम्हा राव जो थे वो प्रधानमंत्री थे। तो कहेगा किसके समय उदारीकरण यानी एलपीजी हुआ था, तो पीवी नरसिम्हा राव उन्नीस सौ इक्यानवे के। उसी समय हम लोगों ने विदेशी कंपनियों को आने की छूट दे दी थी, जिस वजह से विदेशी कंपनियां दौड़ पड़ी। भारत में कारखाने थे नहीं। उन्नीस सौ इक्यानवे में जैसे हम लोगों ने विदेशियों को खोला, विदेशी कंपनियां टूट पड़ी भारत में। और जैसे वो टूट पड़ी तो भारत में इंजीनियरों की हैवी डिमांड होने लगी, क्योंकि वो इंजीनियर तो घर से नहीं लाएंगे और यहाँ इंजीनियर थे नहीं, तो यहाँ जो भी इंजीनियर थे उन लोगों का हैवी डिमांड हुआ, बहुत सैलरी मिलने लगा। तो एकदम दिमाग में बैठ गया, जिसको देखो inter pass engineer, inter pass engineer, आज इतना ज़्यादा भर गए हैं और फैक्ट्रियां तो आ नहीं रही हैं। तो ये उन्नीस सौ इक्यानवे में था, यही आईएमएफ है जो भारत को उस समय आंख दिखाता था, और आज भारत से यहाँ पर ये लोग भीख मांग रहे हैं। और अजीब स्थिति है, देखिए पाकिस्तान भीख मांग रहा है आईएमएफ से और आईएमएफ मांग रहा है भारत से। ये स्थिति है, ये भारत के किसानों के बदौलत है। इनका कहना है कि गेहूं पे से निर्यात को प्लीज हटा दीजिए, मोदी जी से जाके बोल रही, अजब हाल है। मोदी जी से सुने, अच्छा गेहूं से निर्यात हटाना है, इन्होंने गेहूं से तो हटाया नहीं बल्कि चीनी पे भी बैन लगा दिया, अब चीनी भी नहीं दे सकते, और साथ साथ चावल पे भी लगा दिया। जा लो जा, मांगने गए थे, समझ में नहीं आ रहा किससे कर। भाई हम लोगों को हमेशा अपना देश देखना चाहिए, बहुत अच्छा डिसीजन है, पहले हम अपना देश देखेंगे, बाद में दुनिया को देखेंगे। आईएमएफ वालों पे कोई भरोसा नहीं है। हमेशा याद रखिएगा, अपने देश के साथ जिसने भी गद्दारी किया उसे कभी नहीं भूलना चाहिए, चाहे कुछ भी हो जाए। सत्तर के दशक में जब हमारे यहाँ गेहूं नहीं था, हमारे यहाँ सूखा पड़ गया था, तो हम लोग अमेरिका से गेहूं मांगे थे, भीख नहीं मांगे थे, खरीदे थे। तो अमेरिका ने सुअर को खाने वाला गेहूं दिया था भारत को। सोचिए, सुअर को जो खाने के लिए गेहूं दे, आज ये हम लोग को कह रहे हैं कि हम लोग के गेहूं का निर्यात कर देना चाहिए। इन सब पे कभी भरोसा नहीं करना चाहिए, कभी भी अपने देश के साथ हुए गद्दारी को नहीं भूलिएगा अपने आखिरी सांस तक। याद कीजिए, आज से दो साल पहले जब डोनाल्ड ट्रंप प्रधानमंत्री थे, वहां के राष्ट्रपति थे, और जब कोरोना का संकट आया था, उनकी यहाँ दवाइयों की खोज ऐसा लगा था कि पहले हो जाएगा, तो उन्होंने अपने यहाँ दवाइयों के निर्यात पर बैन लगा दिया था। इवन कि सिरिंज तक पे भी बैन लगा दिया था कि सब सिरिंज कहाँ से यूज करेगा सब, भारत वालों को तो इतना आता नहीं है, कहाँ से लाएगा सब। देख लो अमेरिका, मार दिया गया आदमी तमाचा यहाँ पर तुमको लोल कहीं का।
आज हम लोग पूरी अपने देश की पूरी जनसंख्या को हम लोगों ने वैक्सीनेट लगा वैक्सीनेशन लगा दिया। दुनिया में जहां भी वैक्सीन लगी हुई है उसमें सबसे ज़्यादा योगदान भारत की है यहाँ पर। तो ये लोग बैन लगा दिए। तो ये जब इनका देश करेगा ना कुछ तो सब सही है। ये जिसका मन जहां बम मार देंगे, लीबिया में जाके मार देंगे, तुर्की में मार देंगे, सीरिया में मार देंगे, कहीं मार देंगे। और जहां हम लोग हम लोग कश्मीर में जाएंगे तो कह देंगे पंचायती करने आने के लिए। इसलिए हमेशा अपने देश के बारे में सोचना चाहिए। बहुत अच्छा डिसीजन है भारत सरकार का, बैन नहीं हटाना चाहिए, दुनिया को भी तो समझ में आए। अच्छा ये बताइए, पेट्रोलियम देशों का अपना संगठन है, वो लोग का देखते हैं कि पेट्रोल महंगा हो गया तो पेट्रोल का बेचना ही बंद कर देते हैं, महंगा हो जाता है तब बेचते हैं। चोट्टा कहीं का पेट्रोल तुम बेचोगे अपने हिसाब से, और गेहूं बेचेंगे हम लोग नहीं, तुम पेट्रोल रोको हम गेहूं रोकेंगे। सैल्यूट है किसानों को यहाँ पर, हम लोगों को ऐसा होना चाहिए। और आईएमएफ को घुटने पे लाना चाहिए। आईएमएफ कहता है कि दुनिया में जो भी व्यापार करना है पांचे को मुद्रा में कीजिए। Special drawing right, special drawing right, इसे कागजी स्वर्ण भी कहते हैं, एसडीआर। क्या क्या भैया? तो अमेरिका का डॉलर, यूरोपीय यूनियन का यूरो, चीन का युआन, जापान का येन और ब्रिटेन का पाउंड स्टर्लिंग। मतलब पांचे देश में व्यापार कर सकते हैं हम लोग। इंटरनेशनल हम लोग रुपया में व्यापार नहीं कर पाते हैं। वो किसी देश से अच्छा रिलेशन है, जैसे ईरान से है हम लोग का मित्रवत रिलेशन है, तो ईरान का पेट्रोल का पैसा हम लोग डॉलर में न करके रुपया में कर देते हैं, अमेरिका उस पर भी घुसी आता है। तो भारत सरकार को भी बैन लगा, इस तरह पे प्रेशर लगाना चाहिए कि भैया जब चाइना का शामिल कर दिया तो हम लोग का भी शामिल कर दो, मौका मिलना चाहिए ऐसा, ताकि स्ट्रिक्ट एक्शन लेना चाहिए। आज हमारा देश पूरी दुनिया के सामने एक पावर बन के बैठा है किसानों के बदौलत। सोचिए पूरी दुनिया का, हम भारत की बात नहीं करें, पूरी दुनिया में 35 परसेंट लोग जो खाना खाते हैं वो भारत के किसानों से जाता है। रीजन समझिए, दुनिया का 17 परसेंट लोग तो अकेले भारत में रहते हैं और भारत में जो लोग खाना खा रहे हैं भारतीय किसानों ने जो उनको उगाया है। इसके अलावे इस सत्रह परसेंट के अलावे हम लोग निर्यात करते हैं। तो पूरी दुनिया में जिन लोगों के मुंह में अनाज जा रहा है, जो खाना खा रहे हैं ना, वो तैंतीस परसेंट भारत के किसानों ने उपजाया है। ऐसे किसानों के लिए सोच सकते हैं, हमारे देश के किसानों के लिए जय जवान जय किसान। लेकिन इसी के साथ दुखद भी ये कहना पड़ता है कि इन किसानों की स्थिति देखिएगा तो बहुत दयनीय है, इनको कोई नहीं पूछता है। सूखा आए, बाढ़ आए, कोई सामाजिक इन लोग के लिए सुरक्षा नहीं है, अजीब सी स्थिति इन बेचारों के लिए बनी हुई है। देखिएगा गुजरात में, महाराष्ट्र में सूखा की वजह से, हालांकि हर जगह के किसानों की कम बेश स्थिति वैसी ही है, लेकिन चूंकि गुजरात, महाराष्ट्र ये सब के एरिया में सूखा भी ज़्यादा पड़ता है, वहाँ किसानों का सुसाइड रेशियो बहुत ज़्यादा है। तो सोचिए ये आज आज़ादी के इतने सालों के बाद अगर किसानों के प्रति इस तरह से दुर्दशा है तो ये अच्छी बात नहीं है। जिन किसानों ने हमें आसान से जीना सिखा दी, विश्व पटल पर हम लोग आज दुनिया हमसे भीख मांग रही है कि गेहूं का निर्यात करो, चावल का निर्यात करो, चीनी का निर्यात करो। इन किसानों के बदौलत देख रहे हैं उनका घर टूटता है, बेचारे बीमार पड़ते हैं तो सरकारी हॉस्पिटल में ले जाते हैं, और सरकारी हॉस्पिटल की स्थिति इस तरह से करके रखा गया है कि बेचारे लोग को डर लगता है कि वहाँ ठीक होगा कि और बीमार पड़ जाएगा। देखिए इस तरह से स्थिति हो गई है, बड़ी दयनीय है। जरा सोच सकते हैं पूरी दुनिया का तैंतीस परसेंट लोगों का ये खाना खिला, ये हाल है इन किसानों का। इन किसानों को भी सोचना चाहिए, बुढ़ापे में जो उम्र थी अब घर पे बैठने की, बाबा आप क्या बताएं हम आपको यहाँ पे। आज उन पूरे किसानों को हम अपने दिल से सैल्यूट करते हैं, सबको चरण स्पर्श करते हैं आप किसानों का, आप सच्चे देशभक्त हैं इस, इस देश के।
आपकी मेहनत का बदौलत है कि आज हम लोग शान से वहाँ रह सकते हैं। लेकिन गरीबी बेचारों के साथ भेदभाव होता है किसानों के साथ, उनका कोई नहीं सूख लेता है। कहीं बाढ़ में डूब रहे हैं, कहीं सूखा में ले रहे हैं। बेचारा थोड़ा थोड़े पैसे जमाते हैं, पता चला फसल खराब होगी वो भी चलेगी। ये बेचारा छोटा बच्चा को देखिए ना, गुल्लक लगा रहा है यहाँ पे, किस लिए कि भाई कभी इमरजेंसी में काम आएगा, पढ़ाई लिखाई में काम आएगा। टेंशन नहीं लो बाबू, अभी Khan Sir हैं, पढ़ने के लिए कभी गुल्लक या खेत नहीं बेचना पड़ेगा आपको। जब तक हम हैं पढ़ाई को इतना सस्ता बनाएंगे कि कभी भी पढ़ाई किसी गरीबी की वजह से किसी की पढ़ाई नहीं छूट सकती यहाँ पर। आई होप आप इस सब चीज़ों को समझे होंगे। यहाँ पर अभी भारत सरकार गन्ने पर क्यों बैन लगा रही है, हालांकि हमारे पास जितना चीनी का ज़रूरत है उससे ज़्यादा हमारे पास चीनी का उत्पादन होता है और साथ में हमारे पास पहले से रखा हुआ है, फिर भी ऐसा क्यों किया जाता है? क्योंकि पेट्रोल में अब हम लोग ना पूरी तरह से पेट्रोल नहीं मिलाएंगे, हम लोग उसमें एथेनॉल मिला देंगे ताकि पेट्रोल और एथेनॉल मिक्स होकर गाड़ियाँ चलेंगी। तो इसको हम लोग आगे की वीडियो में बताएंगे। आई होप आप इसे समझे होंगे। अगले वीडियो में हम एथेनॉल ब्लेंडिंग समझा देंगे। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद।